हम सब लोग बहुत तनाव में रहते हैं, हम अपने मन की शांति खो चुके हैं। ईश्वर के पास जाने से भी हमें अपने मन की शांति नहीं मिलती। इसका क्या कारण है? इसका कारण ये है कि हम ईश्वर से सच्चे मन से नहीं जुड़ते, पूरी तरह समर्पित नहीं होते, सिर्फ मांगने के लिए ईश्वर के नज़दीक जाते हैं। हम इतने स्वार्थी लोग हैं, अगर हमें खोने का डर और पाने की चाहत ना होती, ना तो हमारे लिए भगवान होता, ना प्रार्थना होती। आप ईश्वर से सच्चे मन से जुड़िए, फिर देखिए आपके मन के अंदर कैसे शांति मिलेगी, आपको एक मजबूत सहारा मिलेगा, हिम्मत मिलेगी। आप ईश्वर से सच्चे मन से प्रार्थना करें कि ईश्वर मुझे इतना नीचे मत गिराना कि मैं पुकारूं तो सुन ना पाए, और इतना ऊपर भी ना उठाना कि तू पुकारे और मैं ना सुन पाऊं। मेरी गलतियां, मेरी कमियां, मेरे सारे दोष अनदेखा कर देना प्रभु, क्योंकि मैं जिस माहौल में रहता हूँ उसे दुनिया कहते हैं। हे मालिक, तू अच्छों के लिए अच्छा कर, बुरों को सही राह दिखा। बुरे इंसान में एक मैं भी हूँ, शुरुआत मुझसे कर, चल मेरी बाँह पकड़ और मुझे प्रकाश की ओर ले चल। परमात्मा के पास बैठिए इतने गहरे भाव से कि आंसू आ जाएं। किसी प्रकार की कोई आकांक्षा या मांग ना रखें। परमात्मा का होना ही आशीर्वाद है, मांगना नहीं पड़ता, उनके पास होने से ही सब मिल जाता है। जैसे फूल के पास जाओ, खुशबू अपने आप ही मिलने लगती है। परमात्मा ने सारी व्यवस्था पहले ही की हुई है, मांगने की ज़रूरत नहीं। बस उनके पास जाना है, उनकी शरणागति स्वीकार कर लेना और उनके बताए मार्ग पर चलना हमारा कर्तव्य है। बस इतना ही है, बाकी सब कुछ स्वयं हो जाता है। हम सब जानते हैं कि ईश्वर सब जानता है, वो सर्वव्यापी है। फिर हम क्यों भूल जाते हैं, हम क्यों ईश्वर के पास मांगने के लिए जाते हैं? अगर ईश्वर के पास हम बिना मांगे जाएं तो हमारी मांग बहुत जल्दी पूरी होगी। ईश्वर सब जानता है। बिन बोलिया तू सब कुछ जानदा, सच में वो सब कुछ जानता है। आप बस ईश्वर से प्यार करें और सब कुछ ईश्वर पर छोड़ दें कि हे ईश्वर, मैं जानता हूँ मेरे लिए क्या अच्छा है क्या बुरा, तू जो भी कर रहा है वो सब मुझे स्वीकार है। ईश्वर की कृपा का ये मतलब नहीं होता कि आपके ऊपर दुख ना आए। ईश्वर की कृपा का मतलब है कि आप दुख में दुखी ना हों।
सच में यही तो ईश्वर की कृपा है। आप गहराई से सोचिए, क्या ईश्वर से मांगना ज़रूरी है?